को राधे राधे। आज हम लोग हाथों पर बनने वाली एक विशेष लाइन के बारे में बात करेंगे, जो कि प्रबल संकेत है इस बात का कि ऐसा जो भी व्यक्ति होगा उसको लगभग 40 से 41 साल की उम्र के बाद में नेम एंड फेम मिलेगा या फिर प्रसिद्धि मिलेगी। ठीक, तो चलिए शुरू करते हैं। जीवन रेखा, मस्तिष्क रेखा, हृदय रेखा। अब चूंकि बात प्रसिद्धि से जुड़ी है तो यहाँ पर सूर्य पर्वत का महत्वपूर्ण योगदान है। तो जान लीजिए पहले कि सूर्य पर्वत होता कहाँ पर है। तो छोटी के ठीक बगल वाली जो ये फिंगर आप देख रहे हैं, रिंग फिंगर बोलते हैं इसको, उसके ठीक नीचे जो ये वाला पार्ट है इसको सन माउंट या फिर सूर्य पर्वत बोलते हैं। ठीक, तो इसको ड्रॉ कर देते हैं पहले। ये हो गया आपका सूर्य पर्वत। ठीक, अब दूसरा जो अपना माउंट है वो है जुपिटर माउंट या फिर गुरु पर्वत। तो वो आपकी जो इंडेक्स फिंगर है उसके ठीक नीचे जो ये वाला पार्ट आप देख रहे हैं इसको जुपिटर माउंट या फिर गुरु पर्वत बोलते हैं। इसको भी ड्रॉ कर देते हैं। ये हो गया आपका गुरु पर्वत। अब sun line के बारे में बात करने वाले हैं। sun line जनरली हाथ के किसी भी हिस्से से सन माउंट तक जाती है, लेकिन आज का जो टॉपिक है उसके लिए सन माउंट sun line आपकी जो ये heart line आप देख रहे हैं, हृदय रेखा, इसके ऊपर से शुरू होती है और वो सूर्य पर्वत के क्षेत्र तक जाती है। ठीक, तो गुरु पर्वत आपका विकसित होना चाहिए, heart line के ऊपर से sun line निकलकर सूर्य पर्वत तक जाए। यहाँ पर सूर्य पर्वत का विकसित होना आवश्यक नहीं है, सिर्फ heart line के ऊपर से sun line निकले और वो सन माउंट तक जाए। प्लस अगर इस हाथ पर आपके सूर्य पर्वत की शुभता को बढ़ाने वाला कोई भी चिन्ह, जैसे फिश अगर बनी हुई है यहाँ पर, तो ये आज के टॉपिक की पावर को कई गुना ज़्यादा बढ़ा देती है। मतलब 40 के बाद ऐसा व्यक्ति अपार सफलता और प्रसिद्धि प्राप्त करता है, साथ में धन भी, अगर फिश है तो। अगर सिर्फ आपकी sun line heart line के ऊपर से यहाँ तक आ रही है, सन माउंट तक क्लियर आनी चाहिए, उसमें कोई आ, मतलब कि कोई गैपिंग ना हो और कोई क्रॉस वगैरह ना बना हो, तो 100% 41 के बाद नेम एंड फेम मिलता है। ठीक, अब ये तो आपकी राइट पाम हो गई, राइट। सेम यही आपका लेफ्ट पाम में भी बनना अनिवार्य है, तब जाके इस वाली रेखा का आपको पूरा का पूरा फल मिलेगा। तो उम्मीद है आप समझ गए होंगे, गुरु पर्वत विकसित होना जरूरी है, तब जाके इस लाइन को बूस्टअप मिलेगा। ठीक, तो आज के लिए बस इतना ही। राधे राधे।